हेलो एवरीवन, मैं निशा और Nisha's Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ अष्टमी और नवमी में बनाए जाने वाला चने का प्रसाद, इसकी रेसिपी को शेयर करूंगी। इस रेसिपी में मैं आपको बताऊंगी कि इसे आपको उबालने की कोई ज़रूरत नहीं है, बिना उबाले आप इसे कितनी आसानी से बना सकते हैं। तो वीडियो को विदाउट स्किप करे हुए पूरा एंड तक देखिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना।
चनों को मैंने वॉश करके होल नाइट के लिए सोक करके रखा था और इस वाले कप से मैंने 1 कप चना लिया है। अब इन चनों को हम लोग बॉईल नहीं करेंगे, डायरेक्ट बनाएंगे। ये मैंने घर की कुटी हुई half teaspoon red chilli powder लिया है, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून काली मिर्च, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, 1/4 टीस्पून हल्दी, हाफ टी स्पून जीरा, 1 टीस्पून नमक, 2 ग्रीन चिली और ये 1 इंच जिंजर जिसे मैंने जूलियन कट कर लिया है। ग्रीन चिली और जिंजर बिल्कुल ऑप्शनल है। अब एक कढ़ाई लेंगे और इसमें डालेंगे घी। घी मैंने 2 टेबल स्पून लिया है। आप यहाँ पे और किसी भी कुकिंग ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। हम प्रसाद का खाना बना रहे हैं इसलिए मैं इसे घी में बनाती हूँ। अब इसमें डालेंगे जीरा, ग्रीन चिली, जिंजर। इन्हें हम पहले भून लेंगे। जिसे जिंजर नहीं पसंद है इस तरीके से आप पहले इसे घी में भून लीजिए, इससे जो जिंजर का जो फ्लेवर होता है वो थोड़ा कम हो जाता है। अब इसमें हम डाल देंगे चने।
गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और चनों को हम लोग 5 मिनट तक भूनेंगे। अब यहाँ पे हम लोग चनों को बॉईल नहीं कर रहे हैं, डायरेक्ट बना रहे हैं, इसलिए चनों को आप बहुत अच्छे से भून लीजिए। आप जितने अच्छे से इसे भूनेंगे इसका जो टेस्ट है उतना ही अच्छा आएगा। तो देखिए पूरे 5 मिनट हो गए हैं मुझे चनों को भूनते हुए और मेरे चने जो हैं वो काफ़ी अच्छे से भुन गए हैं। अब इसमें ऐड करेंगे रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर, काली मिर्च, जीरा पाउडर, नमक, हल्दी पाउडर और इन सबको आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब मसालों को भी हम चने के साथ अच्छे से भून लेंगे और गैस की फ्लेम को लो रखेंगे। मसाले और चने को हम लोग 3 से 4 मिनट तक भूनेंगे। जब मसाले और चने हमारे अच्छे से भुन जाएंगे तो इसमें हम लोग ऐड करेंगे पानी। तो ये देखिए चने और मसाले हमारे भुन गए हैं। अब इसमें ऐड करेंगे 1.5 कप पानी। अब इसे एक बार मिक्स कर लेंगे और इसे हम लोग कवर करके 10 मिनट तक कुक करेंगे। 10 मिनट के बाद हमारे जो चने हैं वो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएंगे। बीच में इसका एक बार ढक्कन हटा के इसे चेक करेंगे। तो अभी इसमें देखिए जो चने हैं वो हमारे थोड़े कच्चे हैं और अभी इसमें पानी भी थोड़ा ज़्यादा है। तो अब इसे हम लोग वापस कवर नहीं करेंगे, इसे इसी तरीके से खुला रखेंगे और इसे 5 मिनट तक और कुक करेंगे।
गैस की फ्लेम को यहाँ पे हम लोग मीडियम रखेंगे। और जैसा आप देख सकते हैं जो चने का पानी था वो बिल्कुल सूख गया है और चने भी हमारे बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। गैस की फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो इस नवरात्रों में मेरी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं और वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। इसी तरीके की और भी डिलीशियस रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी। मिलेंगे बहुत ही जल्द न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।